जारखन के स्वास्थ मंत्री बन्ना गुपता के उपर वदाखिलाफी के आरोप के साथ अपनी मांगू को पूरा करने के लिए आज सेक्योरिटी कर्मचारी संग के अध्यक्ष के द्वारा मोहराबादी स्थित आक्सीजन पार्क में एक प्रेस वारता आयोजित की गई आपको बता दें कि लंबे समय से सेक्योरिटी कर्मचारी अपनी मांगू को लेकर लगातार मंत्रियों के चौकट पर चाकर दस्तक दे रहे हैं लेकिन उसके बाद भी नतीजा अपस तक कुछ नहीं बदला बीते दिनों स्वास्ति मंत्री बन्ना गुप्ता ने आश्वासन दिया था कि मांगे पूरी कर दी जाएंगी लेकिन अब तक किसी तरह की कोई पहल नहीं की गई देखिए आज का जो प्रेस कांफरेंस था जिसे स्वास्ति भाग का है राथी सदर अस्पताल और चिले की समुदायक स्वास्ति केंद्रों से जो 155 सुरक्चर कर्मियों को 2019 में हटाया गिया था और 2019 से आज तक स्वासन ही मिलता गिया ठीक है उसके बाद आज का सबसे बड़ा प्रेस का यह है कि जब स्वास्त मंत्री जी आदनी बन्ना गुप्ता जी को जब सारी जानकारी सबूत के साथ दे दिया गिया फिर अभी तक करवाई उन्होंने एजें समानता सिक्रूटी एजेंसी वो इतना चड़ गिया है कि अभी सदर अस्पताल मेरे कुछ पुराने सुरक्षा करें हम लोग जाते हैं तो कुछ लोग वहां है जो मार्पिट का बात करता है और मंत्री जी जब बोले कि हम इस पर करवाई करेंगे तो अभी तक फिर करवाई क्यों ने कि एक तरफ बोलते हैं कि अभी किसी को बाहल ने करें हम चाहते हैं कि समानता सिक्रूटी एजेंसी से हम लोग कोई पुराना यह कुछ नहीं है जो पुराने लोग है उसको काम में रखा जाए और नहीं तो जो ऑडियो वायरल हुआ है जो उसका सबूत दिया गया जाने हैं 우리는 करें मंत्रीजी कर रवाय करें मंत्रीजी अभी तक कर रवाय क्यों नहीं कर रहे हैं और यहां तक कि जो एजेंसी का जो मालिक है उसका कहना है कि मंत्रीज लेके आप लोग मुखमंत्री तक चले जाए हमको कोई फरक नहीं पढ़ता है हम काम सामानता सीक्रूटी एजंसी है उसका मालिक का नाम तारकेश्वर सिंग है मुखमंत्री जी के पास हम लोगों ने पास तारिक को उनका वेजडी को आवेदन दिये हैं वेजडी सहाब बोले हैं कि मुखमंत्री तक ये बात हम पुंचा देंगे और अगर वह ऐसा होगा तो आप लोग दो मंत्री जी मंत्री जो स्वास मंत्री जी है वो तो कभी कभी ऐसा अस्वासन दिये कि लगता था कल हो जाएगा परस हो जाएगा लेकिन तीन साड़े तीन साल से अस्वासन केवल अस्वासन आज तक कहीं पर वह पहल नहीं किये औरह गए। अगर कहते हैं सुनने में आया है कि मुखमंगी जब तक नहीं कर पाएंगे, तो वह मंतरी है केबिनेट में एक साथ बैठते हैं, जब चाहेंगे मुखमंधी जी से कर सकते हैं क्यों करते हैं कई भार बोले देखते हैं बाबु देखते हैं लोक कुछ नहीं कर सकते हैं क्या प्रेंसे руки 24 गंटे लिए मैडम एक गंटे तक उस पर कुछ नहीं हुआ एक घंटे के लिए भी उसको तो फिर आड़े 3 serait क्यों बोल रहे थे को बोल रहे थे कि हो जाएगा आपका काम फले कि आपका कागवि जौ दावा एड़ये दुसरा काम किजिए भटकते रहे बोलना चाहिए मंत्री जी को गरीब के साथ खिल्वाल करने में अच्छा लगता हैं स्वासमंत्री जी को अब यह मैना के बाद अंतिम डिसीजान हम लोग का लिया गिया है कुछ बड़ा होगा अभी उसको सारवाजिन नहीं करते हैं तो हम लोग पर फायर होगा इसलिए सरवाजिन नहीं करेंगे लेकिन देखेगा पूरा जारकंड की जब आदीबासी जब एक जूट हो जाता है और जो ठान लेता है हुकर के दिखाता है पूरा जारकंड देखेगा अभी चुनाओ का समय है अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले